Vibranium और Adamantium. वेल मार्वल कॉमिक्स की दुनिया में ये दो ऐसे धातु हैं जिन्हें स्ट्रॉन्गेस्ट माना जाता है, लेकिन इनमें से बेहतर कौन है? Adamantium नॉर्मल Vibranium से ज्यादा डेंस है और उसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर भी ज्यादा स्टेबल है, तो हम कह सकते हैं कि Adamantium ज्यादा हार्ड है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि Vibranium कमजोर है। इनफैक्ट Vibranium Adamantium से ज्यादा वार झेल सकता है, क्योंकि ये एनर्जीज को अपने अंदर स्टोर करके वापस से रिलीज कर पाता है। ऐसे में भले ही Vibranium बेंड वगैरह हो जाए, लेकिन वो बहुत ही इजीली वापस अपने फॉर्म में आ जाएगा। वहीं Adamantium को हिला पाना भी बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर एक बहुत गर्म धातु से इस पे काफी जोर से प्रहार किया गया तो Adamantium टूट सकता है। अब Vibranium को सोनिक वेव्स वगैरह की मदद से इजीली मोल्ड किया जा सकता है, लेकिन Adamantium के साथ ऐसा नहीं है। एक बार वो सेट हो गया तो वापस से उसको मोल्ड करना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है। ओवरऑल देखा जाए तो Vibranium ज्यादा यूजफुल मेटल है, ज्यादा रेजिलिएंट है और इसका इस्तेमाल भी कई जगहों पे हो सकता है। तो ऐसे मेरा वोट Vibranium को जाता है।